गोरक नाथाना शेतरे इस्तीर विकास नगर कालोनी के पास हत्या के नियस से चलाई गई गोली कांड के तीन अभियुक्तों को गोरक नाथ पुलिस ने धर दबोचा है जिसका खुलासा सीओ क्राइम प्रविन कुमास सिंग ने अपने कारैले में किया गिरिफतर अभियुक्तों के पास से पुलिस ने इंखटना में परियुक्त बारा बोल का तमंचा ब्रामत किया है पकड़ेगे अभियुक्तों में गोरक नाथ पुलिस ने धर दबोल के विकास नगर विस्तार कालोनी निवासी राम शुकला पुत्र अमर नाशुकला अभिशेक यादव पुत्र रविंद्र नाथ यादव मनिश पांडे पुत्र हरी शंकर पांडे शामिल है गोरक नाथ अथा क्राइम प्रविन कुमास सिंग ने बताया आज साम साले चार बजे जो सुचना प्राप्त हुई इन लोगों के बारे में तो इंस्पेक्टर गोरक नाथ द्वारा अपने पूरी टीम के साथ वहां दबिश दिया गया और वहां स्प्रिंगर मोड के पास से तीन लोगों को गिरफतार किया गया जिसमें कि मुख अभ्युक जो राम सुकला ये पुत्र अमरना सुकला जिसने कि वहां फायर किया था एक बारबोर के तमंचे से उसको वहां से मैं असलहा गिरफतार किया गया जो राउंड फैर किया गया था वो भी उसके पास से बरामद हुए एवंग उसके साथ उसके दो अन्य साथी अफसी एक यादव जो कि वहां पे लड़ाई की उधिसे से गये थे और वहां पे एक मतलब अब तो कॉमन इंटेंश जनकी जल से गिरफतारी कर ली जाएगी यह मोबाइल के लेंदेन का विवाद था जो एक अन्याठी नामजद अभीक्त है कृष्णा पाथक ने एक लड़के से खरीदा था अब शेक नामके उसी को लेकर मोबाइल को वापस करना और पैसे का विवाद हुआ जिसको लेकर बाद में इसने गोल बंद होके एक सफ़ेद उसक्यूटी और प्लैटिना के साथ वहाँ पंदर बीच मिलिट बाद दुबारा आया और आने के साथ साथ वहाँ पे रामसुकला ने थोड़ी दूरी से एक और लड़का वहाँ था राजे सुर्फ पटवारी इ इसकी जान बज गई है यह अभी खत्रे से बाहर यह बारा बोर का कट्टा था यह देशी तमंचा था जैसा कह सकते हैं वह भी बड़ा बद हुआ अभी कोई अबरादी की थियास किसी खिलाफ ने